Coordinate geometry of three dimension <clears throat> three D अपना जो सिलेबस है उसको करने से पहले हम कुछ बेसिक concepts वापस रिवाइज कर लेते हैं जो आप ऑलरेडी जानते हैं, लेकिन इनको फिर भी रिवाइज करना बहुत ज़रूरी है। इससे हमको क्वेश्चंस करने में बहुत सुविधा रहेगी। <clears throat> Distance formula, दो बिंदुओं x one y one z one, x two y two z two के बीच दूरी d बराबर x two minus x one का square plus y two minus y one का square plus z two minus z one का square under root. Direction cosines of a line, इसको हम शॉर्ट्स में लिखेंगे डी सी एस, एपोस्ट्रोफी लगा के। दिक कोज्याएं, हिंदी में कहेंगे इसको दिक कोज्या। कोई रेखा निर्देशी अक्षों के साथ जो कोण बनाती है उन कोणों के कोसाइंस उस रेखा के डायरेक्शन कोसाइंस कहलाते हैं। यदि रेखा एक्स, वाई और जेड से अक्षों से अल्फा बीटा गामा कोण बनाएगी या बनाती है तब direction cosines cos alpha cos beta cos gamma होंगे, जिनको हम एलिमेंट्स छोटे लेटर से प्रदर्शित करेंगे। एक्स अक्ष के डायरेक्शन कोसाइंस, क्योंकि एक्स अक्ष एक्स अक्ष के साथ जीरो डिग्री कोण बनाती है उसका कोसाइन यानी cos zero that is one. X अक्ष वाई अक्ष से नब्बे डिग्री का कोण बनाती है कॉस नाइन्टी is zero. ऐसे ही जेड अक्ष से कोण नब्बे है तो जीरो। तो एक्स अक्ष के डायरेक्शन कोसाइंस ध्यान रखेंगे वन जीरो जीरो। इसी प्रकार वाई अक्ष के जीरो वन जीरो और जेड अक्ष के zero zero one. Direction cosines में संबंध L square plus M square plus N square is equal to one. Direction ratios of a line, इसको दिखाएँगे डी आर एपोस्ट्रोफी एस। दिक अनुपात, कोई तीन संख्याएँ ए बी सी किसी रेखा के डायरेक्शन कोसाइंस एलिमेंट के समानुपाती हों तो इन्हें दिक अनुपात या डायरेक्शन रेशियोज कहते हैं। अर्थात A upon L is equal to B upon M बराबर सी अपॉन एन, या एल अपॉन ए बराबर एम अपॉन बी बराबर एन अपॉन सी। ऊपर के स्क्वायर करके ऐड करके अंडर रूट, ऐसे ही नीचे भी वो का वही स्क्वायर करके ऐड करके अंडर रूट, अंडर रूट है इसलिए प्लस माइनस, और L square plus M square plus N square is one, so this is plus minus one upon under root A square plus B square plus C square.
L is equal to A upon under root summation A square plus minus, ऐसे ही एम और एन की वैल्यू निकाल लेंगे। <clears throat> तो जब भी हमको डायरेक्शन रेशो दिए हुए हों और उनसे हमको अगर डायरेक्शन कोसाइंस बनाना है तो हमको हमेशा <clears throat> उन तीनों का स्क्वायर करके ऐड करेंगे और अंडर रूट लेके उसका ए बी सी उन जो डायरेक्शन रेशोज हैं उनके अंदर हम भाग लगा देंगे तो वो डायरेक्शन कोसाइंस में चेंज हो जाएंगे। दो बिंदुओं X one Y one Z two Z one X two Y two Z two को मिलाने वाली रेखा के डायरेक्शन कोसाइंस, इन दोनों को घटाएंगे आप, <clears throat> X two minus X one, Y two minus Y one और Z two minus Z one होंगे। P point X one Y one Z one तथा Q point X two Y two Z two हैं, तब रेखा पी क्यू का अन्य रेखा पर प्रक्षेप जिसके डायरेक्शन कोसाइंस एल एम एन हो, L into X two minus X one, M into Y two minus Y one plus N into Z two minus Z one. यहाँ पे ये बहुत ध्यान रखना जरूरी है कि ये डायरेक्शन कोसाइंस होना जरूरी है, नहीं तो अगर ये रेशो है तो ये प्रक्षेप सही नहीं आएगा। ठीक है, अब हम लेते हैं प्लेन। किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाली सरल रेखा पूर्णतया जिस पृष्ठ पर स्थित हो वह पृष्ठ समतल कहलाता है। जैसे ये अपने पास कागज़ है और इसके अंदर ये कोई लाइन ली हमने और ये लाइन पूर्णतया इस कागज़ के अंदर ही विद्यमान है, इसलिए ये कागज़ जो होगा ये अपने पास में एक प्लेन कहलाएगा। Next, general equation of a plane, व्यापक समीकरण A X plus B Y plus C Z plus D equal to zero. हम यूँ कहें कि एक्स वाई जेड के अंदर कोई भी लीनियर संबंध हमेशा एक प्लेन को रिप्रेजेंट करेगा। और अगर <clears throat> यहाँ पे ए बी सी जो सी डी जो ले रहे हैं ये सारे कॉन्स्टेंट्स हैं, ठीक है। और अगर यहाँ पे हम सी को जीरो कर देंगे तो ये क्या हो गई, लाइन हो गई। तो एक तरह से लाइन का लोकस जो है वो प्लेन बन गया अपने पास। एक्स ओ वाई समतल या एक्स वाई समतल का समीकरण जेड बराबर जीरो, इसी प्रकार वाई जेड समतल का समीकरण एक्स बराबर जीरो और जेड एक्स समतल का एक्स बराबर zero. Next, X one Y one Z one बिंदु से गुजरने वाले किसी भी समतल का समीकरण वन पॉइंट फॉर्म है ना, A into X minus X one plus B into Y minus Y one plus C into Z minus Z one बराबर जीरो। प्लेन का equation in the normal form, प्रसामान्य रूप L X plus M Y plus N Z equal to P, जहाँ पी मूल बिंदु से समतल पर लंबवत दूरी है और एल एम एन इस लंब रेखा के डायरेक्शन कोसाइंस हैं। ठीक है, जैसे ये वाला प्लेन अगर हमको लेना है, इसके ऊपर परपेंडिकुलर लाइन ये वाली लाइन हो गई परपेंडिकुलर, तो ये जो प्लेन के लंब रेखा है इसके डायरेक्शन कोसाइंस हैं एल एम एन। ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। आमतौर पे हम यही गलती करते हैं, हमेशा बोल देते हैं कि direction cosines of a plane, जबकि प्लेन के कोई भी डायरेक्शन कोसाइंस नहीं होते हैं। Direction cosines of a line which is perpendicular to the plane, इसका विशेष ध्यान रखेंगे। Intercept form X upon A plus Y upon B plus Z upon C बराबर वन, जहां ए बी सी समतल द्वारा निर्देशी अक्षों पर काटे गए अंतःखंड हैं, है ना। जैसे अपने पास में ये लाइन सपोज करिए, this is our X axis, है ना, ए यहाँ से एक्स एक्सिस हो गई, ये वाई एक्सिस हो गई, ये जेड एक्सिस हो गई, और यहाँ पे अंतःखंड एक्स एक्सिस पे ए कट गया, वाई पे बी कट गया और जेड पे सी कट गया। तो इन तीनों पॉइंट को हम मिलाएंगे यहाँ से, तो ये कहलाएगा हमारे पास में इंटरसेप्ट फॉर्म में प्लेन का इक्वेशन। <clears throat> दो समतलों के बीच कोण, दो समतल हमको दिए हैं, A one X plus B one Y plus C one Z plus D one बराबर zero, A two X plus B two Y plus C two Z plus D two बराबर जीरो। इनको हम चाहें तो ये भी कह सकते हैं plane P one plane P two, और उनके बीच का कोण अगर थीटा है तो कॉस थीटा बराबर A one A two plus B one B two plus C one C two upon under root A one square plus B one square plus C one square under root A two square B two square C two square plus minus. अगर प्लेन पैरेलल हैं, अगर दो प्लेन हमारे पास में इस तरह से पैरेलल प्लेन्स आ रहे हैं, तो जब प्लेन पैरेलल हैं तो उनके दोनों के लंब रेखा भी कैसी होगी, पैरेलल होगी। जो इसकी ये लाइन लंब रेखा हो गई, ऐसे इसके भी लंब है, तो ये लाइन कैसी हो गई, पैरेलल हो गई। तो डायरेक्शन कोसाइंस कैसे हो गए, प्रोपोर्शनल हो जाएंगे। A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two. और यही हमारे पास में अगर प्लेन परपेंडिकुलर हो गए, ये प्लेन इस तरह से, जैसे एक प्लेन ये है एक ये है, तो इसकी जो नॉर्मल लाइन है वो इस वाले प्लेन की नॉर्मल लाइन के परपेंडिकुलर होगी, और जैसे ही परपेंडिकुलर होगी तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थीटा बराबर नब्बे, cos ninety is zero, so A one A two plus B one B two plus C one C two equal to zero. तो प्लेन्स अगर परपेंडिकुलर हैं तो उनके नॉर्मल लाइंस भी हमारे पास परपेंडिकुलर होगी।
Next, A X plus B Y plus C Z plus D बराबर जीरो समतल के समांतर समतल का समीकरण A X plus B Y plus C Z plus K equal to zero, यानी हमको केवल कांस्टेंट चेंज करना है तो हमको प्लेन पैरेलल मिल जाएगा, क्योंकि प्लेन अगर पैरेलल चाहते हैं तो उस केस में क्या होगा, जो दोनों प्लेन्स का नॉर्मल लाइन है वो दोनों प्लेन्स की नॉर्मल लाइन कैसी हो गई, दोनों के लिए ही नॉर्मल है, यानी उसके डायरेक्शन कोसाइंस प्रोपोर्शनल हो गए, तो वो के वही काम आएँगे आपके। ए बी सी तो सेम रहेंगे डायरेक्शन रेशियो, केवल कांस्टेंट चेंज हो जाएगा। समतल P one, A one X plus B one Y plus C one Z plus D one बराबर जीरो, इसी प्रकार पी टू बराबर जीरो के प्रतिच्छेद से गुजरने वाला समतल, ये ध्यान रखेंगे P one plus lambda P two बराबर जीरो, यानी A one X plus B one Y plus C one Z plus D one plus lambda time A two X plus B two Y plus C two Z plus D two बराबर ए सॉरी हाँ प्लस और इधर लास्ट में जीरो। बिंदु X one Y one Z one की A X plus B Y plus C Z plus D बराबर जीरो समतल से लंबवत दूरी A one X plus B one Y plus C Z one A sorry A X plus B Y plus C Z plus D है तो A X one plus B Y one plus C Z one plus D upon X Y Z के कोफिशिएंट्स के स्क्वायर का योग करके under root A square plus B square plus C square under root. द्वितीय घात के व्यापक समघात समीकरण A X square plus B Y square plus C Z square plus two F Y Z plus two G Z X plus two H X Y zero, ये दो समतल को निरूपित करेगा यदि डेल्टा बराबर जीरो। वही एक डिटर्मिनेंट आपको बताया था A H G H B F G F C, जो टू डी में आया था ये वही वाला है। A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square बराबर जीरो। और इन समतलों के बीच में कौन टेन थीटा, थीटा है कौन, तो टेन थीटा बराबर two root F square plus G square plus H square minus A B minus B C minus C A upon A plus B plus C. और ये प्लेन परपेंडिकुलर होंगे तो थीटा बराबर नब्बे degree, one upon zero, so A plus B plus C बराबर जीरो। चार शीर्ष अगर हमको दे रखे हों X R Y R Z R, R taking values one two three four, तो चतुष्फलक का आयतन वी बराबर one upon six, X one Y one Z one one, X two Y two Z two one, X three Y three Z three one, X three X four Y four Z four one का determinant, this is the volume. अब लेते हैं अपन स्ट्रेट लाइन। दो असमांतर समतलों का प्रतिच्छेद हमेशा एक सरल रेखा होती है।
ठीक है, असमांतर होने चाहिए, नहीं तो कटेंगे ही नहीं। सरल रेखा का समीकरण, दो समतल अगर एक साथ कहीं पर भी मिल जाएँगे हमको तो वो general equation of a plane कहलाएगी। ये दोनों प्लेन एक साथ मिलके एक स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सममित रूप, बिंदु P X one Y one Z one से गुजरने वाली तथा एलिमेंट डायरेक्शन कोसाइंस वाली रेखा का समीकरण x minus x one upon L बराबर y minus y one upon M बराबर z minus z one upon N बराबर आर, मान लेते हैं आर है। और इस पॉइंट पी से आर दूरी पर स्थित किसी भी बिंदु के निर्देशांक ये यहाँ से यूँ निकालेंगे आप, L R plus X one, M R plus Y one, N R plus Z one, ये हमारे बहुत काम में आएँगे। दो बिंदुओं से गुजरने वाली रेखा का समीकरण, दो पॉइंट दे रखे हैं हमको, तो x minus x one, y minus y one, z minus z one तो रखेंगे ऊपर, point X one Y one Z one, आप चाहें तो X two Y two Z two भी ले सकते हैं। नीचे आपको चाहिए डायरेक्शन रेशियोज या कोसाइन, इनको घटा देते हैं, X two minus x one, Y two minus y one and Z two minus Z one. Next, Rekha x minus x one बराबर y minus y one upon M बराबर z minus z one upon N और समतल A x plus B Y plus C Z plus D बराबर जीरो के बीच कोण थीटा है, तो sine theta will be A L plus B M plus C N upon root A square B square plus C square का योग under root L square plus M square plus N square. और अगर हमारे पास में समतल रेखा के समांतर है, जैसे ये समतल है और ये लाइन पैरेलल है, तो क्या होगा, समतल की जो परपेंडिकुलर है वो परपेंडिकुलर इस लाइन के परपेंडिकुलर होगा, so cos theta will be zero, है ना। तो ऐसे केस में sine theta will be, theta यहाँ से आपके कैसा हो गया, 90 हो गया साइन थीटा, ठीक है ना। तो ये कैसे हो गए, प्रोपोर्शनल हो जाएँगे, एल अपॉन ए बराबर एम अपॉन बी बराबर एन अपॉन सी। और समतल समांतर रेखा के समांतर है तो ये परपेंडिकुलर होंगे, तो परपेंडिकुलर की कंडीशन लग जाएगी इसमें, ठीक है साहब। और <clears throat> तीन परस्पर लंब रेखाओं के डायरेक्शन कोसाइंस में संबंध, O X O Y O Z के सापेक्ष O X dash O Y dash O Z dash की direction cosines L one M one N one L two M two N two L three M three N three और O X dash O Y dash O Z dash के सापेक्ष O X O Y O Z की direction cosines L one L two L three M one M two M three N one N two N three हो, तब L square M square N square का योग बराबर वन, इसमें वन वन पे चलेंगे, फिर समीशन एल टू स्क्वायर बराबर वन, समीशन एल थ्री स्क्वायर बराबर one, summation L one L two बराबर zero, L one L two M one M two N one N two, ऐसे तीनों सेट। और इधर आपके वो ये भी रहेंगे लागू, L one square plus L two square plus L three square बराबर वन, ऐसे ही summation M one square summation N one square या एम आई स्क्वायर कर दीजिए, और summation L one M one summation L M N M one N one summation N one L one, ये भी ज़ीरो होंगे। तो इस प्रकार से इनको आप रिवाइज करते रहिए।